जय श्री राधे कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपके सफल और सुखद जीवन की कामना करते हुए आपको और अपने इष्ट को नमन करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, अमावस्या इस बार सोमवार को पड़ रही है तो वो सोमवती अमावस्या बन जाती है, जिससे कि उसके योग और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उस पर किए हुए कुछ कार्य, उनका पुण्य हमें सौ गुना प्राप्त होगा। इस बार सोमवती अमावस्या है जो कि दिन सोमवार को 20 फरवरी को पड़ रही है। क्योंकि यह अमावस्या बहुत ही शुभ शिव योग में पड़ रही है, इसलिए इसका महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अमावस्या के दिन बहुत ही शुभ दिन माना जाता है विष्णु भगवान की पूजा करने के लिए और अपने पितरों का पूजन करने के लिए, उन्हें प्रसन्न करने के लिए और साथ-साथ पीपल की पेड़ की पूजा करने के लिए भी ये दिन अतिशुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि पीपल के पेड़ में समस्त देवी देवताओं का वास होता है। अमावस्या के दिन अपने पितरों के निमित्त जो भी हमसे दान दक्षिणा हो सके वो ज़रूर करनी चाहिए। उसके साथ साथ दक्षिण दिशा को बिल्कुल साफ और स्वच्छ रखना चाहिए और शाम के समय अपने पितरों के निमित्त एक दिया ज़रूर जलाना चाहिए दक्षिण की तरफ मुंह करके। जब आप ये दिया जलाएं तो उस दिए को हमेशा किसी न किसी चौकी पर रखकर पूजा घर से बाहर जलाएं। अगर चौकी वगैरह ना हो तो एक मुट्ठी चावल के ऊपर रखकर ही दिया जलाएं, पर दिया अवश्य जलाना चाहिए। इसी तरह सुबह के समय जब आप सूर्य देव को जल देते हैं तो अमावस्या वाले दिन विशेष करके दक्षिण की तरफ मुंह करके जल ज़रूर देना चाहिए अपने पितरों को। तो ये तो हुई कुछ बातें जो कि हर अमावस्या वाले दिन आपको ज़रूर करना चाहिए। पर क्योंकि ये सोमवती अमावस्या है तो इसमें बहुत विशेष योग हैं, तो इसमें आपको क्या विशेष करना है जिससे कि आपके पितृ के साथ साथ भगवान विष्णु के साथ साथ शिव जी भी प्रसन्न हों। तो दोस्तों, ऐसी मान्यता है, बहुत सारे ज्योतिष ऐसा बता रहे हैं कि इस बार सोमवती अमावस्या के दिन यदि आप रुद्र अभिषेक करते हैं, यानी कि दूध, दही, घी, शहद, चीनी से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो वो अतिशुभ माना जाएगा। ये कार्य आप दोपहर 11 बजे से लेकर शाम तक कभी भी कर सकते हैं जब आपको समय हो। और इसके साथ साथ नंदी बाबा को 5 फल खिलाना अतिशुभ माना जाएगा। तो ये आप अपने घर के बाहर किसी भी बैल को खिला सकते हैं चारा, किसी भी नंदी बाबा को, या तो उन्हें 5 फल खिलाएं, 5 अलग-अलग तरह के फल, सेब, केला, संतरा, अंगूर, जो भी आपके पास हो। और अगर नहीं हो सके तो हरे रंग का चारा नंदी बाबा को ज़रूर खिलाएं। और अगर आपके घर के आसपास कोई नंदी बाबा नहीं मिलते तो आप मंदिर में नंदी बाबा जहाँ शिव जी के पास बैठे होते हैं, आप वहाँ पर प्रसाद के रूप में भी ये चढ़ा सकते हैं। तो ये कार्य आपको ज़रूर करना है।
इसके साथ साथ क्योंकि अमावस्या का दिन है, पितरों को प्रसन्न करने का दिन है, भगवान विष्णु को प्रसन्न करने का दिन है, इसलिए पीपल की पूजा करना भी अत्यंत शुभ होगा और बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि शाम के समय आपको पीपल के वृक्ष पे जाना है, जहाँ पे भी आपके घर के आसपास सिद्ध पीपल का वृक्ष हो, मतलब पुराना पेड़ हो जिसकी हमेशा पूजा की जाती हो, तो उस पेड़ के नीचे जाना है। और आपको अपने साथ क्या ले जाना है, तो आपको अपने साथ एक सरसों के तेल का दिया ले जाना है। इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा काला तिल ले जाना है और उसके साथ आपको कच्चा सूत ले जाना है। कच्चा सूत बहुत ही आसानी से किसी भी पूजा स्टोर पे मिल जाता है, जो कि पीपल के वृक्ष पर लपेटा जाता है। तो आपको कच्चा सूत, एक दिया और थोड़ा सा तिल ले जाना है अपनी मुट्ठी में। उसके बाद सबसे पहले जब आप पहुंचेंगे पीपल के पेड़ पर तो आपको दिया जलाना है, तिल चढ़ाना है पीपल के जड़ पे, और उसके बाद आपको 9 बार, 11 बार या 15 बार पीपल के वृक्ष की परिक्रमा करते हुए उस कच्चे सूत को पीपल के पेड़ पर लपेटना है। और उसके बाद आप चाहे वहीं आसन लगाकर बैठ जाएं और ओम पितृभ्य नमः इस मंत्र का जाप जितनी बार आपसे हो सके उतनी बार करें। और उसके बाद पीपल के पेड़ को नमन करके, भगवान विष्णु को नमन करके, अपने पितरों को नमन करके आपकी जो भी मनोकामना है, आपके जो भी रुके हुए कार्य हैं, आपके घर में कोई बीमार है, आपके घर में जो भी असफलताएं हैं या आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं जो कि पूरी नहीं हो रही हैं, वो सब आपको बोलनी है। और उसके बाद पीपल के पेड़ को नमन करते हुए आपको अपने घर वापस आ जाना है। यकीन मानिए दोस्तों, इतना ही आपको करना है सोमवती अमावस्या के दिन, और आपको पितृ आशीर्वाद के साथ साथ भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद, भगवान विष्णु का आशीर्वाद और भगवान शनिदेव का आशीर्वाद भी मिलेगा। आपकी हर तरह की मनोकामना, आपकी हर तरह के रुके हुए कार्य जो हैं वो बनने लगेंगे, वो पूर्ण हो जाएंगे। तो इस अमावस्या वाले दिन, सोमवती अमावस्या वाले दिन विशेष शुभ योग में ये कार्य अवश्य करें। आपकी हर तरह की मनोकामना भगवान शिव, भगवान शनिदेव और आपके पितृ अवश्य पूर्ण करेंगे। धन्यवाद। वीडियो लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।